उन्होंने ज्वाइन किया है वो अगली क्लास में पूरा जल्दी जल्दी देख लीजिए और देखने के बाद फिर आप अगली क्लास से कंटिन्यू करिए तो ज़्यादा बेहतर रहेगा। हमने अभी तक ओल्ड रिजीम न्यू रिजीम मतलब पुराना रेट नया रेट हम कर रहे थे। इस बार बजट का भी डेट अनाउंस हो चुका है 26 जुलाई। 26 जुलाई को बजट आएगा। 26 जुलाई को अब ये नहीं देखा मैंने टीटीएस एमडब्ल्यूएफ है, उस दिन भी हम टैक्स का डिस्कस कर, हमारे एग्जाम में नहीं आएगा लेकिन क्या-क्या हुआ है हम उस दिन थोड़ा बहुत जरूर देखेंगे। हम इसको हम दोनों रिज्यूम से निकालना चाहते हैं। इसको सर मैं चाहता हूँ कि आपका जो डिफॉल्ट है न्यू, अगर मैं आपको कहूँ कि इस पे टैक्स लाइबिलिटी निकालिए, मैं सिर्फ कहूँ कि आप इसका टैक्स लाइबिलिटी निकालिए, कंप्यूट हिज टैक्स, कंप्यूट का मतलब कैलकुलेट करना, टैक्स लाइबिलिटी निकालिए। तो आप मेरी बात का आपको ध्यान से सुनना है। जब कभी भी ऐसा क्वेश्चन कहा जाए टैक्स लाइबिलिटी निकालिए तो हमेशा नए वाले रेट से करेंगे, वो 5, 10, 15 और 20 और वो 30 वाला जो रेट है उस रेट से हमेशा होगा। जब बोले सिर्फ टैक्स निकालो, क्योंकि डिफॉल्ट ये है, बोला गया कि जब कभी भी आपको बोला जाए कि टैक्स निकालिए तो डिफॉल्ट वाला अप्लाई करिए। तो यानी एक तो आपको डिफॉल्ट वाले से करके दिखाना है ये, और एक न्यू से, ताकि हम कंपेयर कर पाए ओल्ड से, ताकि मैं कंपेयर करके यही बताना चाहता हूँ जस्ट आपको कि भैया दोनों में क्या फर्क है और किसको फायदा किसको नुकसान, क्या फर्क है। अभी तक मैंने थ्योरी पढ़ना चालू नहीं किया, अभी तक मैं सिर्फ समझा ही रहा हूं आपको। तीसरी क्लास हो जाएगी आज, इसके अंदर हम एक क्लास ज्यादा ले चुके हैं ऑलरेडी। अरे ये लीजिए, ये लीजिए, एक लाइन में आपको रेट्स याद होना चाहिए। इसमें क्या होगा, अप टू 3 लाख हमारा बनेगा, <clears throat> कोई रेट नहीं है, ये न्यू वाले के हिसाब से है और इसको मैं करके दिखाऊंगा ओल्ड। तो ये बन गया हमारा जीरो, मैं तीन लाख क्यों लिख रहा हूँ, जीरो। हमारी इनकम जो है वो ग्यारह लाख है, इनकम ग्यारह लाख है। तो नेक्स्ट तीन लाख पे सवाल कहता है फाइव परसेंट, दैट इज पंद्रह हजार। फिर से नेक्स्ट तीन तीन लाख का गैप चलता रहेगा, तीन लाख पे दस परसेंट, दैट इज थर्टी थाउजेंड। फिर नेक्स्ट अब तीन तीन नौ हो गए, अब बचे कितने, दो लाख, इस पे पंद्रह परसेंट, दैट इज थर्टी थाउजेंड। यहां पे जो हमारा टैक्स आया वो टैक्स आया साठ, सेवेंटी फाइव थाउजेंड। लेस, लेस तो होगा नहीं, एटी सेवन ए तो मिलेगा नहीं, तो टैक्स हमारा ये बना और ऐड हो जाएगा, ऐड हो जाएगा सेस कितने परसेंट, चार परसेंट, तो सेवेंटी फाइव पे फोर परसेंट। सर अच्छा स्टूडेंट ने निकाल भी दिया, बताओ मैं बड़ा पीछे चल रहा हूं आज। सेवेंटी थ्री थाउजेंड और ये आ गया सेवेंटी एट। आपने निकाल लिया, बहुत बहुत अच्छी बात है, ताकि आपको पता चल जाए। चलो अब ओल्ड से भी कर लेते हैं। अब ओल्ड से करते टाइम पे आपको उम्र भी ध्यान रखना है, उम्र भी ध्यान रखना है, क्योंकि एज भी था यहाँ पे, तो एज यहाँ चालीस साल है और इस वाले में एज से मतलब ही नहीं है भाई। तो पहले टू फिफ्टी यहाँ पे था, two fifty zero, next two fifty, two fifty कहता है पांच परसेंट, बारह हजार पांच सौ, नेक्स्ट फाइव लाख, अब सीधा फाइव लाख का गैप आया, सीधा बीस परसेंट, ओ माय गॉड एक लाख। अब उसके बाद बैलेंस जो भी बचा सीधा तीस परसेंट, एक लाख बचा तीस परसेंट, दैट इज आपका थर्टी थाउजेंड। नाउ बारह हजार पाँच सौ, एक लाख तीस हजार, एक लाख सॉरी एक बयालीस पाँच सौ plus cess four percent five seven double zero, Five seven double zero one four eight two double zero one four eight two double zero. Raunak then eighty seven A पच्चीस हजार है, कम है सर टैक्स लाइबिलिटी, मतलब अगर पच्चीस हजार से कम, यस। बच्चों के क्या क्या डाउट आ रहे हैं। रौनक का कहना है सर एटी सेवन ए, रौनक पहले तो स्मॉल ए नहीं है, वो कैपिटल ए है। स्मॉल ए का और कैपिटल ए का दोनों का मतलब अलग होता है। तो यहाँ पे एटी सेवन ए इसलिए नहीं मिलेगा क्योंकि नए वाले में अगर आपकी इनकम सात लाख रुपए तक है तो आपको मिलता है, और पुराने में अगर आपकी इनकम पांच लाख रुपए तक है तब एटी सेवन ए मिलेगा। अब आप एक चीज नोटिस करिए, नए वाले टैक्स के हिसाब से आपको सेवेंटी एट थाउजेंड का टैक्स सरकार को देना है और पुराने वाले हिसाब से आपको forty eight thousand रुपये, one forty eight two hundred government को टैक्स देना है। तो अगर मैं आपसे कहूं, अभी सिर्फ इस पिक्चर को दिखाते हुए अगर मैं आपसे कहूं बताओ आप कौन से, क्योंकि गवर्नमेंट ने कहा है कि आपको जो दोनों में से अच्छा लगे उसके हिसाब से आप टैक्स भर दीजिए। तो मैंने कहा सभी बच्चे कमेंट में जवाब दें कि आप ओल्ड वाले से टैक्स भरना पसंद करोगे या नए वाले से, आप ओल्ड वाले से भरना पसंद करोगे या फिर नए वाले से। अब सभी स्टूडेंट बताइए फटाफट कि आप ओल्ड वाले से भरोगे या नए वाले से। ग्यारह लाख अगर इनकम हुई तो आप नए वाले से भरोगे या ओल्ड वालों से? न्यू वाले से सर, अर्नब ने कहा न्यू वाले, हितेश ने कहा न्यू वाले, मनन ने कहा न्यू वाले, और सभी बच्चे एकदम धड़ाधड़ आंसर दे रहे हैं और बोल रहे हैं सर मत पूछिए, बस ये तो बड़ी बेसिक सी बात पूछ ली, नए वाले से भरेंगे। नए वाले से क्यों बोलना चाहते हो मैं बताता हूं आपकी मन की बात। बोल रहे सर यहां पे तो अठहत्तर हजार देना है और यहां पे एक अड़तालीस दो सौ रुपए देना है, एक अड़तालीस दो सौ रुपए देना है, तो ये तो ज्यादा पैसा हम सरकार को क्यों दें, हम पागल थोड़ी हैं, हम कम वाला दे देंगे। तो इस सबसे बड़ी समस्या जो हमें आगे चैप्टर में आया सीखने में, जब मैं बोल रहा हूं कि भाई ये बहुत प्रॉब्लम क्रिएट कर दिया गवर्नमेंट ने, क्योंकि आपको सारी इनकम दोनों से कैलकुलेट करके देखना होगा। एग्जामिनर बोल देगा आप बताइए कि कितनी टैक्स लाइबिलिटी होती है एज ए टैक्स प्लानर। आप एक चार्टेड अकाउंटेंट है, आप एक बहुत अच्छे टैक्स प्लानर है, तो बताइए कितनी टैक्स लाइबिलिटी होगी। तो आपको जो दोनों में से कम वाला होगा वो बताना होगा। इसका मतलब सर आपको ओल्ड वाले से भी करना पड़ेगा, नए वाले से भी करना पड़ेगा, फिर कम वाला देख के बताएंगे। तो ये आया सर ऐसे तो हमेशा ही ये ज्यादा रहेगा और हमेशा ही ये कम रहेगा। नहीं नहीं, अब आगे मुद्दे की बात देखो, मुद्दे की बात, मुद्दे की बात सर, सर जब न्यू वाला आप फॉलो करोगे ना और जब ओल्ड वाला फॉलो करोगे, अभी से पहले, अब तो खैर अभी से पहले की बात करें तो इंडिया के अंदर, इंडिया के अंदर पैसे थे ही नहीं। आपको याद होगा, आ, मुझे एग्जैक्ट डेट याद नहीं है, 1991 में मनमोहन सिंह जब फाइनेंस मिनिस्टर बने थे तो उन्होंने हमारे देश को बहुत ही इकोनॉमिकल क्राइसिस से बाहर निकाला था। उस टाइम पे मुझे जहाँ तक मैंने भी कहीं सुना था कि उस टाइम पे इंडिया के पास, इंडिया के पास उसको घर चलाने के लिए, यानी इंडिया का खर्चा चलाने के लिए बस पैसे महज चंद दिनों का पैसा बचा हुआ था, कुछ टाइम का पैसा ही बचा हुआ था। उसके बाद इंडिया एक तरीके से इंसॉल्वेंट होने वाली थी एक कंडीशन। जैसे कि आपने अभी रिसेंटली श्रीलंका देखा, उसके राष्ट्रपति भाग्य भैया अब नहीं है यहाँ पे कुछ। यही रिसेंटली पाकिस्तान का भी यही हाल है कि वो क्राइसिस से गुजर रहे हैं। उसके पीछे क्या रीजन था कि कुछ लोग, कुछ लोगों के पास बहुत पैसा और कुछ लोगों के पास बहुत कम पैसा, कुछ लोगों के पास बहुत पैसा और कुछ लोगों के पास बड़ा कम पैसा। अब गवर्नमेंट इससे बड़ा परेशान हुई। मान लेते हैं ए है और बी है, और भी मान लो बहुत सारे लोग बना रहे हो, हमारे पास तो फटाफट फटाफट देखो कितने लोग बना लिए, मतलब कहने की बात नहीं है इसमें, इतने सारे पर्सन बना लिए। आप समझिएगा बातों को, इसका बैकग्राउंड समझिए कि हुआ क्या actual. A B C D C D E F G H, दो लोगों के पास खूब पैसा और बाकी लोगों के पास पैसे नहीं, थोड़े पैसे थे। और ये सब लोग क्या करते थे, जो पैसा इनके पास आता था वो पैसा ये घर पे रखते थे, घर पे रखते थे, बैंक वैंक खाते नहीं थे, बैंक पे जमा ही नहीं करते थे, ऐस मौज करते थे, बोलते थे अरे भाई यार क्या जिंदगी, इकोनॉमिक इकोनॉमिक क्या होता है, जिंदगी तो ऐस मौज करते हुए जाना है, ऊपर सबको जाना है एक दिन, तो क्या करेंगे यार इतने पैसे का। ऐस करते थे, आराम से पीते थे, खाते थे और टेंशन फ्री होके रहते थे। <clears throat> जब ये सभी लोग अपने पैसे कहाँ रखते थे? घर में। तो जो बैंक बेचारा है, जो बैंक बेचारा है वो दिन भर खाली बैठा रहता था, बैंक खाली बैठा रहता था, बोलता था पैसे ही नहीं है। अगर ये बड़े-बड़े लोग जो कि कंपनी चला रहे थे, ये बैंक से पैसे भी लेने आते थे लोन, बैंक बोलते थे पैसा ही नहीं है, कहाँ से लोन देंगे। तो लोन देना लेना पहले मान के चलो बहुत मुश्किल काम था पहले। आप यकीन नहीं मानोगे, अगर आपको आज स्कूटी जाते हो, पहले स्कूटी लेने के लिए आपको छह-छह महीने की वेटिंग मिलती थी, तब जाके आपका नंबर आता था। ये हालात थे पहले। ऐसा नहीं है कि मैन्युफैक्चरिंग मतलब कि नहीं, रूल एंड रेगुलेशन इतने ज्यादा थे। बैंक के पास गए पैसे दे, क्योंकि बैंक के पास पैसा कहाँ से आता है? बैंक के पास पैसा आता है जब ये पब्लिक बैंक में जमा करती है, तो ये सेविंग होता है बैंक के पास, इसी को ये आगे लोन में देती है। तो यही तो इनका बिजनेस व्यापार है। लोग बाग बैंक में पैसे ही नहीं जमा कर रहे थे और इनके पास पैसे पड़ा हुआ था। तो जब लोग बाग बैंक में पैसे नहीं जमा करेंगे, इनके पास पैसे पड़ा हुआ है, और जब कंपनी को, और ये सब कहाँ काम करते हैं, ये जितने भी व्यक्ति हैं, ये सभी व्यक्ति कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं, कहीं ना कहीं कंपनी में काम करते हैं। सपोज इनके पास काम कर रहे हैं, इन्होंने इनको तनख्वाह दिया, ये खा गए। अब कंपनी को पैसे की जरूरत है, कंपनी को बैंक से मिल नहीं रहा है, तो ये कंपनी ऑटोमेटिकली पैसे के बिना, इतने कंपटीशन बढ़ता गया था, इस पैसे के बिना ये कंपनी कोलैप्स हो जाएगा, और कंपनी कोलैप्स होगा तो इन सभी की इनकम भी खत्म, इन सभी की इनकम खत्म, बैंक खत्म, तो ये एक तरीके से सर्कल घूम जाएगा, एक तरीके से बहुत बड़ी समस्या हो जाएगी, जो कि 1991 में हुआ। गवर्नमेंट ने फिर income tax के अंदर, गवर्नमेंट बड़ी चालाक है, गवर्नमेंट क्या करती है, income tax के अंदर कुछ ऐसे नियम ले आती है जिससे लोगों को ना ना करते हुए वो काम करना पड़ता है। गवर्नमेंट ने क्या करा, बोला भाई तू पैसे, मैं हमने इसको बहुत समझाया कि तू पैसे बैंक में जमा कर, ये बोलते मैं क्यों जमा करूँ भाई, मैं बैंक डूब गई तो। मैंने बोले भाई तेरे को ब्याज देंगे दस परसेंट, बोला हम तो नहीं करेंगे जमा। गवर्नमेंट बहुत परेशान थी इस बात को लेके, गवर्नमेंट इतनी चिंतित थी कि उसका ठिकाना नहीं था। गवर्नमेंट ने क्या करा, बोला भैया अब टैक्स लगाएँगे सबके ऊपर, ये पैसे नहीं निकाल रहे ना तो इनके ऊपर क्या लगाएँगे, टैक्स लगाएँगे, इनके ऊपर लगाएँगे टैक्स। मैंने बोला सी बता तेरी इनकम कितनी है, बोला भैया मैं साल के ज्यादा नहीं कमाता, मैं कमाता हूँ साल के सत्तर हजार, साल के सत्तर हजार, पांच हजार रुपए महीने की सैलरी है, पांच सवा पांच हजार रुपए, और इतने कमाता हूँ। बोला ला तीस परसेंट टैक्स दे, इक्कीस हजार रुपए तू टैक्स दे पहले। ये गवर्नमेंट का नया कानून आया, इक्कीस हजार रुपए टैक्स देना पड़ेगा। सी सी बड़ा परेशान हो गए पब्लिक, मतलब हिल गए, भाई ये क्या हो रहा है, हमें टैक्स देना पड़ेगा नहीं तो जेल जाना पड़ेगा। जी हाँ, तुम सभी को टैक्स देना पड़ेगा।
अब ये सभी टेंशन में, ये सभी टेंशन में भैया टैक्स देना पड़ेगा, जितनी कमाई नहीं उससे ज्यादा सरकार को सीधा तीस परसेंट मांग लिया। और पहले तो अट्ठानवे परसेंट तक मांगा गया था टैक्स, अट्ठानवे परसेंट तक टैक्स रेट हुआ करता था। तो इतना ज्यादा टैक्स रेट और पचास हजार से ऊपर की इनकम पे ही टैक्स लगा दिया करते थे। अब भाई ये सब परेशान करे क्या, तो पहले ये दोनों को परेशान किया गया, सभी पब्लिक को परेशान, ये पैसे लेके इधर उधर कमा रहे हैं, फिर परेशान हो रहे हैं, टैक्स देना है। अब बोला आ जाओ भाई, अब हमारी स्कीम सुन लो, ये स्कीम पसंद आए तब जाके हल्ला मचाना आप, तब सरकार गिराने की बात करना। हम क्या कहते हैं, तुम पैसे कहीं निकाल नहीं रहे हो, तो हम एक स्कीम लेके आए हैं कि कुछ जगह पे, कुछ जगह पे हमने रखा है कि चालीस हजार रुपए अगर आपकी इनकम हुई तो हम टैक्स लेंगे, अदरवाइज नहीं हुआ। आपकी इनकम चालीस हजार रुपए तक है तो टैक्स नहीं लेंगे, चालीस से ऊपर पे लेंगे तो बेचारा इसकी तो सत्तर है तो इससे टैक्स लिया ही जाएगा। इसने बोला कि आप पैसे जमा करो, जहां जहां बोल रहे हैं वहां पैसे रखो जाके, तो हम आपकी इनकम में से उसको माइनस कर देंगे। बोला आप एफडी करो जाके बैंक में, पांच साल के लिए एफडी करो, तो अगर आपकी इनकम सत्तर हजार है तो जाओ ना आप जाके तीस हजार की एफडी मारो, तो अगर आपने तीस हजार की एफडी कर दी तो आपकी इनकम कितनी है सत्तर, तो तीस हजार हम माइनस कर देंगे और आपकी इनकम कितनी हो जाएगी चालीस हजार, और आपको टैक्स देने से बच जाओगे। यानी आप जहां जहां गवर्नमेंट ने बोला यहां पे आप एफडी कर दो, लोगों में दान दे दो, इधर उधर कर दो, जहां बता रहे हैं अगर ये कार्य किया आपने तो आपकी टोटल इनकम में से उसको हम घटा देंगे। और क्या बोला सर? बोला एलआईसी कराओ। और क्या बोला सर? बोला मेडिकल इंश्योरेंस लो। इन सभी जगह पे गवर्नमेंट ने बड़ी सारी लिस्ट निकाली और यहां पे दो। इससे हुआ क्या, ये सब दौड़े दौड़े गए, कोई गया इंश्योरेंस कंपनी के पास, कोई गया भैया बैंक में एफडी कराओ, कोई गया भैया कहां गया मेडिकल इंश्योरेंस कराने। ये सब भाग भाग के गए, ये सब भाग भाग के, कोई यहां भाग रहा है, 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 कोई पोस्ट ऑफिस में भाग रहा है। बोल रहा भैया हम अपने पास पैसे नहीं रखेंगे, तुम रख लो पैसे। अब ये सब क्यों रख लो पैसे? क्योंकि इन सभी को टैक्स बचाना था, नहीं तो इक्कीस हजार देना पड़ता। सोचा यार बैंक में रख देते हैं, बैंक में तो हमारा ही पैसा है, हम जब ना कभी निकाल लेंगे, और इस तरीके से होगा। जैसे इन ऑर्गेनाइजेशन के पास, एलआईसी के पास इनके, इन्होंने क्या करा, लोन देना चालू कर दिया, क्योंकि इनके पास आ गया पैसा। इन्होंने क्या करा, लोन देना चालू कर दिया और इन्हों के पास आ गया पैसा। और लोन जैसे ही बिजनेस को देने लगे, लोन जैसे ही बिजनेस को देने लगे, बिजनेस और स्टैब्लिश होने लगे और बिजनेस चल पड़ा, और ये फिर से सर्कुलर एक घूम गया, और जिससे हमारा इकोनॉमिक फिर से रिवाइव हो गया, फिर से चल पड़ा।
तो पहले ये नीति अपनाई गवर्नमेंट ने। गवर्नमेंट बहुत चालाक है, आगे देखोगे गवर्नमेंट की चालाकी इनकम मतलब income tax में पता चलेगा कि कितना सोचती है ये। तो आपने देखा लोगों से पैसे निकलवाने के लिए क्या करा इन्होंने, लोग पैसे ऐसे देते नहीं तो इन्होंने टैक्स लगवा दिया, और टैक्स लगाने की वजह से लोग जमा करे ताकि लोगों के पास से पैसा निकले। और यहाँ पे एक और चीज हुआ, लोगों के जब पॉकेट से पैसे निकल गए तो यहाँ पे इसकी परचेजिंग पावर क्या हो गई, यहाँ पे इसकी परचेजिंग पावर कम हो गई। परचेजिंग पावर कम का मतलब क्या होता है कि इस सिचुएशन में लोगों के पास पैसे नहीं है तो वो ज्यादा सामान खरीद नहीं रहे, तो डिमांड उतनी है नहीं, सप्लाई प्रॉपर है, तो इकोनॉमिक बैलेंस हो गई। तो ऐसे सिचुएशन से ये सारी चीजें हुई। और ये कब था? ये पुराने टाइम पे था। यानी पुराने टाइम पे सर हमारी जितनी इनकम में थी उसमें से कुछ माइनस किया जाता था। जो ये माइनस करने के लिए दे रही है गवर्नमेंट, एलआईसी में जमा करो माइनस कर दूंगा, एफडी में जमा करो माइनस कर दूंगा, इसको बोला गया डिडक्शन। इसको बोला गया साहब डिडक्शन। सर डिडक्शन क्या होता है <clears throat> मुझे बताना, मैं आपसे एक बेसिक सा क्वेश्चन पूछता हूं। आपकी इनकम पांच लाख रुपए है, गवर्नमेंट ने बोला एलआईसी में आप जमा करोगे तो आपको इनकम में से माइनस करना अलाउड हो जाएगा। मान लेते हैं एलआईसी में आपने पचास हजार जमा किया, आपकी इनकम कितनी है? आपकी इनकम पांच लाख है और एलआईसी में आपने पचास हजार जमा किया। तो अगर गवर्नमेंट ने बोला है कि एलआईसी में जमा करोगे तो तुम्हारी इनकम में से माइनस कर दिया जाएगा, तो आप बताओ आपका टैक्सेबल इनकम, वो इनकम कितना है जिसके ऊपर आपको टैक्स देना है? आप बताइए वो इनकम कितना है जिसके ऊपर आपको टैक्स देना है, बताइए मुझे जल्दी। अरे मनन फॉरेक्स, अभी फॉरेक्स फॉरेक्स तो इतनी भारी भारी बातें कर रहे हो, मेरे तो ऊपर से निकल जाएगा ये। हाँ मनन ने बताया सर सात दिन के पैसे थे, मुझे तो देखो एग्जैक्ट डेटा याद नहीं था, सात दिन में कुछ भी हो सकता था। तो हर्षित ने बोला एक जीरो कम लगाया, अमित ने, सभी ने साढ़े चार लाख। तो सभी ने बोला सर आपको टैक्स जो देना होगा साढ़े चार लाख। तो जब ये स्कीम आए तो जितने छोटे लोग थे जिनके पास थोड़े पैसे थे सभी इन्वेस्टमेंट करने लग गए, और इस हिसाब से तो जो आपने उसमें से माइनस किया उसको क्या बोला गया? डिडक्शन। ऐसे सरकार ने डिडक्शन दिए हुए थे सर, डिडक्शन दिए हुए थे कि आप इनकम में से घटा लीजिए। तो पुराने में क्या था हमें, और इस डिडक्शन को पढ़ने के लिए चैप्टर, ये चैप्टर नहीं है ये सेक्शन बोल लो इसको, चैप्टर सिक्स ए, सिक्स ए के अंदर बहुत सारी डिडक्शन थी।
जो हम पढ़ेंगे, जो कि सेक्शन 80C से लेके 80U तक, भाई 80C से 80U मत समझना, 80C है, 80CCC है, 80 ट्रिपल सी है, 80 डब, 80CCD है, 80CCD1 है, 2 है, 80CCH है। ए भगवान, सी में इतने हैं तो बाकी कितने होंगे, बहुत सारे हैं। तो बोला इतने तक का जो भी ये आपको दिख रहा है, इन सभी का आपको देने वाले हैं हम क्या, हम देने वाले हैं आपको इन सभी का डिडक्शन। ओल्ड में था। निर्मला सीतारमन जी आई और बोला भाई इंडिया के पास बड़े पैसे हो चुके हैं, पैसे की कमी नहीं है, इंडिया के पास बहुत पैसे आ चुका है, कैपिटल इतना इनफ्लो हो गया, लोगों ने पैसा बचा लिया है, लोगों को हमने एकदम लत लगा दी है, हर कोई बोल रहा है इन्वेस्टमेंट करेंगे, इन्वेस्टमेंट करेंगे, कोई बोलता है शेयर मार्केट में डालेंगे, कोई बोलता है एसआईपी करेंगे, कोई बोलता है ये करेंगे वो करेंगे। तो बोला अब लोगों को धमकाने की जरूरत नहीं है, लोग पढ़े लिखे हो गए हैं, उनसे हमें ये नहीं बोलना कि तुम पैसे यहाँ डालो, वो खुद ही डाल रहे हैं, इतने समझदार हो गए, अपने फ्यूचर को लेके इतने हो गए। उन्होंने कहा कि न्यू वाले में ये जितने भी आपके चैप्टर सिक्स के डिडक्शन है, बोला भाई साहब इसको नॉट अलाउड कर देते हैं, नॉट अलाउड कर देते हैं, इसको क्या कर देते हैं, नॉट अलाउड, इसको देंगे ही नहीं। इंटेंशन क्या रही, अब लोगों ने इन्वेस्टमेंट तो करने की आदत डल गई है। आप में से भी बहुत सारे बच्चे होंगे, सोचते होंगे शेयर मार्केट में पैसे लगाएंगे, आपको कोई फोर्स तो नहीं कर रहा, लेकिन आपकी अंदर से इच्छा है कि लगाएं। तो ओल्ड और नई रिजीम में सबसे मेन डिफरेंस, यहां पे आपको डिडक्शन मिला करता था और यहां पे नहीं मिला करता था। मैं कुछ एग्जांपल ले लेता हूं, जैसे कि वैसे तो इसको पढ़ेंगे तो कम से कम मेरे को लगता है इसको चार पांच घंटे में खत्म करेंगे सारे डिडक्शन को। अभी तो मैं मान के चलो बड़ा मैं बहुत संभल संभल के करवा रहा हूं कि कुछ ऐसे नए वर्ड जब आ रहे हैं तो मुझे बड़ा डर लगता है कि बच्चों को वो बताना पड़ेगा पहले मुझे, तो मैं बहुत सारी बातें तो बीच में मुंह के अंदर ही रख रहा हूं, मैं बता नहीं रहा वो बातें को, बस मैं इतना ही बातें को अभी बता रहा हूं कि जितनी जरूरत पड़ेगी और जितना मैं समझा सकता हूं। जैसे आगे बढ़ेंगे तो सारी बातें खुल के आएंगी। तो बोला गया सर इसके अंदर डिडक्शन मिलेगा, जैसे आप एल आई सी में पैसा लगाओ तो डिडक्शन, इसके अंदर भी काफी रूल है, आप एफ डी कर दो तो डिडक्शन, आप मेडिकल इंश्योरेंस ले लो, आप लोन लेके घर ले लो तो डिडक्शन मिलेगा, आप अपने बच्चों को पढ़ाओ एजुकेशन के लिए, सबके अलग अलग सेक्शन है, आप ये करो। और भी बड़े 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 सारे हैं। अभी बीच में तो एक है हमारा एटी डबल जे, उसके अंदर मोदी गवर्नमेंट का बेस्ट फेवरेट था, बोला अपने पास जितने ज्यादा एम्प्लॉय को रखोगे हम डिडक्शन देंगे। आगे हम बताएंगे सारे कारनामे के किस तरीके से सरकार बिजनेसमैन को किस तरीके से किसी जगह को कैसे डेवलप करवा लेती है बिजनेसमैन से। ये सभी और भी बड़े सारे लिस्ट है माइनस करने अलाउड, और यहाँ पे कुछ नहीं है। यहाँ पे सिर्फ दिया गया, क्या क्या दिया गया हम बाद में बात करेंगे, मैं बता देता हूँ। Eighty C C D one two, C C D two मतलब ये एनपीएस है, एनपीएस के अंदर तो हम जब पढ़ेंगे तो दूसरा अभी एक एटी सी सी एच आ गया है टू, इसका भी डिडक्शन होगा, अग्निवीर के नाम से है ये, अग्निवीर के नाम से इसका डिडक्शन मिल जाएगा। और तीसरा उन्होंने दिया एटी, एटी डबल जे, भैया बोला इसके अंदर सिर्फ इन तीन बातों की डिडक्शन मिलेगी, बाकी किसी बातों की डिडक्शन नहीं मिलेगी, जो कि इतना ज्यादा था भी नहीं। तो मतलब सर अगर मैं आपको और डिटेल में समझाऊं कि सही भैया डिडक्शन क्या होता है, भैया डिडक्शन क्या होता है, अगर मान लो मेरी इनकम यहाँ पे सपोज करो मेरी इनकम यहाँ पे आठ लाख है और यहाँ पे भी अपनी इनकम मैं आठ लाख मानता हूं, लेकिन मैंने यहाँ पे एलआईसी में मान लेते हैं पचास हजार रुपए जमा किए हुए हैं, एफडी में मैंने मान लो एक लाख रुपए जमा किया हुआ है, मेडिकल इंश्योरेंस में मान लो बीस हजार रुपए डाले हुए हैं, एजुकेशन के अंदर मान लो चालीस हजार रुपए का इंटरेस्ट किया हुआ है। तो अगर मैं अब इनकम कैलकुलेट करने जाऊंगा तो <coughs> और किसी पे कर रखा है, और, और बता देते हैं, और एक दो रख लेते हैं, और रख लेते हैं सर, और रख लेते हैं। मतलब मैंने किसी का चैरिटी कर दिया, डिसेबल था, डिसेबल पर्सन था, वहां पे मान लेते हैं कि मैंने डाल दिया seventy five thousand, seventy five thousand ऐसे कर दिया मैंने। तो डिसेबल था जो कि डिडक्शन आता था एटी डबल डी में, मैं लिख देता हूं साफ एटी डबल डी में। अभी मैं समझा नहीं पाऊंगा कि क्या है एटी डबल डी, जो डिसेबल होते हैं उसके लिए दोनों जगह आठ लाख की इनकम। तो सबसे पहले अगर यहाँ पे मैं लिखूंगा तो हमें यहाँ पे मैं दोनों के लिए सेम ही मान रहा हूं आठ लाख का इनकम, और दोनों के लिए सेम जगह इन्वेस्टमेंट भी मांग रहा हूं। तो सर यहाँ पे तो किसी भी जो हमने इन्वेस्टमेंट, जो हमने पैसे जमा करे हैं सरकार के कहने पे, इसका कोई बेनिफिट नहीं मिलेगा। तो यहाँ पे अप टू थ्री लाख पे आपका टैक्स होगा जीरो, और नेक्स्ट थ्री लाख पे होगा आपका टैक्स फिफ्टीन थाउजेंड पाँच परसेंट के हिसाब से, और नेक्स्ट टू लाख पे होगा आपका टेन परसेंट के हिसाब से बीस हजार। तो यहाँ टैक्स बनने वाला है सर थर्टी फाइव थाउजेंड, और इसके ऊपर प्लस सेस भी लग जाएगा, सेस फोर परसेंट लगेगा, जो कि कितना हो जाएगा सर, जो कि कितना हो जाएगा फोर परसेंट लगेगा चौदह सौ रुपये, और तब जाके कहीं हम छत्तीस हजार चार सौ रुपये हमें सरकार को देना होगा। अब सर इस वाले में चेक करते हैं, अभी तो पीछे वाले क्वेश्चन में बोला नया ही फायदेमंद है, इसी को मैं समझाने की कोशिश कर रहा हूं, हर बार नया अच्छा नहीं होता है। अब मेरी इनकम कितनी है सर, मेरी इनकम है आठ लाख, लेकिन हमें अभी ये सब माइनस करना बाकी है, लेस डिडक्शन, तभी टैक्स निकालेंगे। क्या क्या माइनस होगा? पचास हजार प्लस एक लाख प्लस दो हजार, बीस हजार प्लस चालीस हजार प्लस पिछहत्तर हजार। इन सभी को टोटल कर लेते हैं पहले, इन सभी को टोटल कर लेते हैं। पचास हजार, एक लाख, बीस हजार, चालीस हजार, पिछहत्तर हजार, दो पिचासी। एक काम करते हैं, थोड़े से और बढ़ा लें किसी को, क्या इसको बढ़ा लेते हैं थोड़ा सा, इसको पचपन हजार कर देते हैं या साठ हजार कर देते हैं, इसको साठ हजार, तो हमारा क्वेश्चन सही बन जाएगा। साठ कर दिया, लो जी साठ प्लस बीस हजार, तो ये तीन लाख पाँच हजार माइनस हो जाएगा। अब हमारी इनकम बनी चार लाख पचानवे हजार। अब हमें टैक्स निकालना होगा चार लाख पचानवे हजार पे, up to two fifty zero. Next, next कितने बचे? पाँच लाख, ढाई लाख होते हैं तो ढाई है नहीं, टू फोर्टी फाइव पे पाँच परसेंट, टू फोर्टी फाइव पे पाँच परसेंट, तो ये बन गया बारह दो सौ पचास। कितने बन गए? बारह दो सौ पचास। तो लेस एटी सेवन ए बारह दो सौ पचास, क्योंकि पाँच लाख तक इनकम नहीं गई, टैक्स लाइबिलिटी जीरो। अब देखो नए वाले में आपको छत्तीस हजार टैक्स भरना था, पुराने वाले में आपको कुछ टैक्स नहीं भरना। तो अब आपसे सवाल पूछूं कि बताइए आप नए के हिसाब से टैक्स देंगे या पुराने के हिसाब से टैक्स देंगे, आपकी किसमें समझदारी है? आप नए के हिसाब से टैक्स देना पसंद करेंगे या पुराने के हिसाब से टैक्स देना पसंद करेंगे? जल्दी जल्दी बताइए, आप नए के हिसाब से देंगे या पुराने के हिसाब से? तो बच्चों ने बताया सर ओल्ड के हिसाब से टैक्स देंगे। किसके हिसाब से देंगे? सर ओल्ड के हिसाब से, ओल्ड के हिसाब से, सभी कह रहे हैं ओल्ड के हिसाब से। तो सर जो पीछे था, जो पीछे था यहां पे तो नए के हिसाब से दे रहे थे क्योंकि नए में कम आया, ओल्ड के हिसाब से नहीं दिया। और यहां पे सर आप ओल्ड के हिसाब से दे रहे हो, इसका मतलब सर ये बातें कहीं नहीं जा सकती कि किसमें हमारा टैक्स लाइबिलिटी हमेशा ज्यादा या कम होगा। अगर आपने इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, अगर आपने जहां गवर्नमेंट ने बोला है उस जगह पे इन्वेस्टमेंट किया है और डिडक्शन के लिए एलिजिबल हो तो, तो आपका पुराने वाला टैक्स बढ़िया था ये। अगर आपने कोई भी इन्वेस्टमेंट नहीं किया है, जीरो इन्वेस्टमेंट, तो आपके लिए नए वाला बढ़िया है। तो सबसे पहले आपको मैं इतनी छोटी सी बात पूछना चाहता हूं, पुराने टैक्स में आपको डिडक्शन अलाउड था, नए टैक्स में डिडक्शन अलाउड नहीं है। इसी वजह से हमारे दोनों के टैक्स रेट में डिफरेंसेस आता है। तो मैं सिंपल सी बात कहना चाहूंगा, एक व्यक्ति है जिसने कि कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं करी हुई, उसे कौन सा टैक्स फॉलो करना चाहिए? जिसने कोई इन्वेस्टमेंट नहीं करा उसको कौन सा टैक्स फॉलो करना चाहिए, नए वाला या पुराने वाला? बताइए मुझे। उसने कोई इन्वेस्टमेंट ही नहीं किया है तो उसे नए वाला करना चाहिए पुराने वाला?
कोई इन्वेस्टमेंट नहीं किया। तो आप मुझे जवाब दीजिए तो मुझे लगेगा। तो हितेश का कहना है सर नए वाला करना चाहिए, नए वाले करना चाहिए, नए वाले करना चाहिए। तो मैं मान पा रहा हूं कि आपको समझ में आ गया कि नए वाला क्यों कह रहे हो। नए वाला आप इसलिए कह पा रहे हो क्योंकि उसके अंदर टैक्स रेट कम है। लेकिन अगर आपका मान लो अगर आपने इन्वेस्टमेंट कर रखा है और खूब सारा इन्वेस्टमेंट करा हुआ है, छोटे मोटे इन्वेस्टमेंट नहीं, खूब सारा इन्वेस्टमेंट किया हुआ है, तो आपको कौन से वाला फॉलो करना चाहिए? तो जवाब है सर फिर तो हमें ओल्ड वाला लेना चाहिए, हमें इसके अंदर क्या है बेनिफिट मिल जाता है। नए वाले में सैलरी में भी बहुत सारी बहुत सारे पंगे हैं, क्या क्या चीजें बेनिफिट्स नहीं मिला है नए वाले में, वो जब हम पूरी लिस्ट पढ़ेंगे ना तो आपको क्लियरिटी होगा, अरे ये तो इतना ज्यादा इसके अंदर सारी चीजें खत्म कर दी। मतलब नए वाले में अगर आना चाहते हो तो भूल जाओ आप, आपकी सारी दान, आपका इन्वेस्टमेंट आपने कुछ किया भूल जाओ, आपको टैक्स देना है बस, हमने कम रेट कर दिया, इसी का फायदा। पुराने वाले में आपको बेनिफिट मिलता है। तो यहाँ पे टैक्स की चोरी बहुत की जाती थी, मतलब कि आ, जैसे ये इन्वेस्टमेंट है हमने किया भी नहीं और हमने डाल दिया कि हमने इन्वेस्टमेंट किया है। तो इसी वजह से गवर्नमेंट ने क्या करा कि भैया आपके पास इन्वेस्ट, क्योंकि हमने अगर मान लो मेडिकल इंश्योरेंस लिया है तो कोई प्रूफ गवर्नमेंट मांगती नहीं थी, उतना समय भी नहीं था। मैंने एफडी करवाया है तो गवर्नमेंट को इतना प्रूफ देने का मेरे पास समय नहीं मिल पा रहा था। मैंने एलआईसी कराया तो कई बार ऐसा होता है कि लोगों ने एलआईसी नहीं कराया, बोला हाँ हमने करा रखी है एलआईसी, और यहाँ पे माइनस करके अपनी इनकम को कम करके दिखा देते थे। तो बस एक यही रीजन था, मतलब बोगस, उसको क्या बोलते हैं, बोगस अपने इन्वेस्टमेंट डाल दिया करते थे। अब यहाँ पे तो भैया बोला तुमने करे नहीं करे हमें मतलब ही नहीं है, हम तो सिंपल रेट से टैक्स लेंगे। <clears throat> ये टैक्स रेट किस पे एप्लीकेबल है? एओपी, बीओआई, इंडिविजुअल, एचयूएफ और आर्टिफिशियल जुडिशियल पर्सन पे एप्लीकेबल है। तो अभी तक आपको ये समझ में आया होगा कि टैक्स जो है नए वाले से भी हो सकता है और पुराने वाले से भी, और इसमें कुछ डिडक्शन नाम की भी कोई चीज है। डिडक्शन क्या होता है कि इन्वेस्टमेंट करवाया जाता है। सभी बच्चों ने ओल्ड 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 का जवाब दे दिया। अच्छा सर <clears throat> ठीक है सर, आपके सामने एक क्वेश्चन। अभी तो मैं देखो बहुत मैंने कहा कि मैं डर डर के काम कर रहा हूं, मैंने बहुत सारी बातें तो बताई नहीं कि क्या क्या चीजें नहीं है, क्या क्या चीजें, वो जैसे जैसे चैप्टर के बीच में आता रहेगा मैं वो बताता रहूंगा और उसी के हिसाब से चलूंगा। मान लेते हैं मेरी एलआईसी में एलआईसी में इन्वेस्टमेंट है, किस सेक्शन में मिलता है अभी मैं कुछ नहीं बता रहा, सिर्फ आपको एक छोटी छोटी बस आपके नॉलेज को टेस्ट कर रहा हूं कि कैसे कैसे काम होता है। एलआईसी में इन्वेस्टमेंट है मान लो एक लाख, मान लो आपने मेडिकल अपने फादर का करवाया है, मान लेते हैं तीस हजार। मान लो आपने होम लोन ले रखा है या फिर आपने एजुकेशन लोन पे खर्चा किया है जो कि एटी ई में आता है, एजुकेशन लोन एटी ई में, उसके अंदर खर्चा किया है <clears throat> मान लो तीन लाख। आपकी income as per new this rate दस लाख पचास हजार है और आपकी इनकम यहाँ पे भी दस लाख पचास हजार है। अब आप मुझे बताइए ओल्ड और न्यू दोनों में से किसमें टैक्स लाइबिलिटी कम आ रहा है? मुझे तो पहले बताइए ओल्ड और नए में से किसमें टैक्स लाइबिलिटी कम आ रहा है। ये आपको अभी क्लास वर्क दिया है, मुझे करके बताइए कि ये वाला यहाँ पे मैं लिख रहा हूँ न्यू, आपको बताना है सर न्यू में टैक्स लाइबिलिटी क्या है और आपको बताना है सर ओल्ड में टैक्स लाइबिलिटी क्या है, ओल्ड में टैक्स लाइबिलिटी क्या है और न्यू में टैक्स लाइबिलिटी क्या है, आपको बताना है। जल्दी बताइए ओल्ड में क्या है और नए में क्या है। मैं आपका वेट कर रहा हूँ आपके जवाब का कि कितनी जल्दी कौन बच्चा बताता है और टैक्स प्लानर कौन सबसे बढ़िया बनने वाला है, ये देखते हैं। मैं सॉल्व करूं, आप भी सॉल्व करिए, मैच करिएगा फटाफट, आप भी सॉल्व करिए और मैच करिएगा। चलिए सर, यहां पे अप टू थ्री लाख आपको पता है पांच परसेंट, सॉरी पांच परसेंट क्यों, जीरो होगा ना यहाँ पे तो, यानी जीरो। और नेक्स्ट कोई डिडक्शन तो है नहीं, थ्री लाख पे पांच परसेंट दैट इज पंद्रह हजार। फिर से नेक्स्ट थ्री लाख क्योंकि दस पचास है, दस परसेंट यानी तीस हजार। और जो बैलेंस बचा, बैलेंस बचा नौ लाख चले गए तो एक लाख पचास हजार, यहाँ पंद्रह परसेंट तो पंद्रह इंटू में पंद्रह बाईस पाँच सौ, पंद्रह परसेंट, हाँ बाईस हजार पाँच सौ, ये टोटल बनता है हमारा सड़सठ पाँच सौ। इसके ऊपर सेस भी लगा दिया जाए, सेस चार परसेंट सत्ताईस सौ, सत्ताईस सौ, ये आ गया सत्तर हजार दो सौ इस पे टोटल। यहां पे देखें तो पहले यहां पे इनकम कैलकुलेट करेंगे, तो इनकम हमारा था दस लाख पचास हजार। सर ओल्ड वाला क्योंकि है तो माइनस में लेस कर देंगे डिडक्शन, डिडक्शन क्या क्या मिलेगा? एक लाख पूरा मिल जाएगा, प्लस में तीस हजार, प्लस में तीन लाख, इंटरेस्ट ऑन लोन है एक तरीके से ये, तो एक लाख तीस हजार, तीन लाख, तो चार लाख तीस हजार माइनस कर देंगे तो दस लाख पचास हजार, ये बन गया छः लाख बीस हजार की इनकम जनरेट हुई यहाँ। अब यहाँ पे टैक्स रेट भले ही ज़्यादा है लेकिन इनकम कम हो जाती है यहाँ पे, टू ढाई लाख तक तो आपकी इनकम रहने वाली है ज़ीरो। अब नेक्स्ट ढाई लाख पे यानी टू फिफ्टी पे आपको इनकम रहेगी पाँच परसेंट, बारह पाँच सौ। एटी सेवन ए यहाँ भी नहीं मिलेगा, एटी सेवन ए यहाँ भी नहीं मिलेगा। पुराने वाले में पाँच लाख तक की इनकम पे मिलता है, नए वाले में सात लाख तक की इनकम पे मिलता है। यहाँ पे पच्चीस हजार का है और यहाँ पे आपका बारह हजार पाँच सौ का ही है। बैलेंस सर, बैलेंस कितना है? बैलेंस बचा हमारा एक लाख बीस हजार, क्योंकि पाँच लाख तो एग्जॉस्ट ही हो गया, तो एक बीस पे सीधा बीस परसेंट लगेगा, चौबीस हजार, चौबीस हजार प्लस बारह पाँच सौ, छत्तीस हजार पाँच सौ और प्लस फोर परसेंट का सेस इंटू फोर परसेंट, चौदह सौ साठ, और इसको ऐड कर देंगे तो सैंतीस नौ सौ साठ। तो अब आप बताओ कौन सा बढ़िया है? तो आप बोलोगे सर ओल्ड वाला ही बढ़िया है, ओल्ड वाला ही टैक्स रेट बढ़िया है। अगर आपने इन्वेस्टमेंट की हुई है तो, अगर आपने इन्वेस्टमेंट नहीं किया होता तो ओल्ड वाला आपके लिए बेकार ही होता। उस सिचुएशन में आपके लिए कौन से वाला ठीक होता? फिर नए वाला, ओल्ड वाला बेस्ट है। तो किसने सत्तर दो सौ थर्टी सेवन नाइन सिक्सटी, एक बच्चे को तो बिल्कुल एग्जैक्ट आंसर है, और हर्षित ने भी सत्तर हजार दो सौ। क्या आपको यहाँ तक की कहानी समझ में आई कि भैया ओल्ड और न्यू, और एक छोटी सी हमने अभी तक क्या समझा है भैया टैक्स रेट क्या होता है, इसमें ओल्ड रेट भी है और नए रेट भी है। ओल्ड वाले में एज के हिसाब से चलता है, नए वाले में एक फिक्स दे रखा है, और डिडक्शन वाले भी यहाँ पे कुछ पंगा है। और डिडक्शन क्या होता है, हम इनकम में से माइनस कर देते हैं, और डिडक्शन कहाँ एप्लीकेबल है, सिर्फ और सिर्फ ओल्ड वाले पे एप्लीकेबल है। नए वाले में भी है लेकिन नए वाले में तीन डिडक्शन दिया इन्होंने। नंबर वन, आपको जब पढ़ेंगे तब देख लेंगे एटीसी का, जो एटीसीसी डी टू है, एटीसीसी एच है, एटी डबल जे है, तीन डिडक्शन दे रखे हैं नए वाले में। यहां तक किसी बच्चे को कोई दिक्कत है तो बताइए। इसके बाद फिर हम बढ़ेंगे marginal relief, surcharge, sorry marginal relief कह देता हूं, सरचार्ज के ऊपर। सरकार जो ज्यादा पैसे कमाता है उनसे पैसे और लेना चाह रही है। तो पहले देखो गवर्नमेंट ने कितनी चालाकी करे, इन्वेस्टमेंट करवा लिया, जब लगा कि लोगों को अब इन्वेस्टमेंट करवाने की कोई आवश्यकता नहीं है तो चुपके से ये वाला खत्म करने की तैयारी चल रही है। जो न्यूज है कि सर इसको खत्म करने की तैयारी है, शायद क्या पता अभी सत्ताईस, सत्ताईस जुलाई था, सोलह जुलाई में डेट दिमाग से निकल गया, सत्ताईस जुलाई को शायद टैक्स आएगा, क्या पता उसी में खत्म कर दे ये।
सर डिडक्शन का सेक्शन लर्न करना जरूरी है? अभी नहीं, मैं सारा का सारा सेक्शन लर्न कराऊंगा। मैंने कहा इसके अंदर मुझे कम से कम तीन से चार दिन लगेंगे डिडक्शन। मैंने टाइम टेबल में देखोगे डिडक्शन चैप्टर लिखा हुआ है और वहां पे मैंने तीन दिन के आसपास या दो दिन तीन दिन का मैंने टेबल बनाया हुआ है, हो जाएगा। तो यहाँ तक हर किसी स्टूडेंट को क्लियर है आपके कॉन्सेप्ट। अभी हम धीरे धीरे इसलिए भी चल रहे हैं, इसके पीछे रीजन भी है। रीजन मैं अभी थोड़ा सा स्लो क्योंकि बेसिक्स कराऊं और sol वालों के एग्जाम चल रहे हैं, चौदह तारीख से बोल रहे हैं सर थोड़ा स्लो कर लीजिएगा चौदह तारीख को, फिर फिर फोर्टीन से मैं आप लोगों की क्लास मैं हफ्ते में चार करने जा रहा हूँ। टीटीएस में तो है ही है आपकी क्लास, और मैनेजमेंट अकाउंट की दो क्लास करूंगा मैं हफ्ते में, दो क्लास हफ्ते में मैनेजमेंट अकाउंट और एक दिन मैं लगाऊंगा टीटीएस, यानी आपकी क्लास होगी ट्यूसडे, मैं बता दूंगा अभी टाइम टेबल, अभी आप कुछ मत समझिएगा। ट्यूसडे होगा, थर्सडे होगा, इसके बाद फ्राइडे होगा और सैटरडे होगा। ऐसे क्लासेस मैं करने का सोच रहा हूँ क्योंकि income tax में मैं ज्यादा समय देना चाहता हूँ। यहां तक हर बच्चे को क्लियर है। तो चलिए मैं आज ज्यादा आगे नहीं बढ़ा रहा, सिर्फ आप इतने को रिवाइज करिएगा। आपके लिए होमवर्क के लिए एक ये क्वेश्चन दे देते हैं, ये तो निन्यानवे लाख है, सरचार्ज वाला है, अभी तो कर नहीं पाएंगे ये। चलिए अभी कुछ नहीं दे रहे, जितना मैंने कराया है उसको रिवाइज करिएगा। अभी बुक भी नहीं आया, आज भी मैंने पब्लिशर से बोला, गिरीश आहूजा के पब्लिशर जो भी है उनसे बोला कि भैया बुक, तो उन्होंने बोला कि चौदह तारीख तक आ जाएगी, इसलिए मैं ज़्यादा आगे भी नहीं भाग रहा। जब बुक होगी तो आपके पास भी क्वेश्चंस, मेरे पास भी क्वेश्चन, तो आपको होमवर्क दूंगा तो प्रैक्टिस करने में ठीक रहेगा। तो आज की क्लास को हम यहीं पे एंड करते हैं। गुड नाइट, टेक केयर, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर, और यहां तक पूरा रिवाइज करके आइएगा। अगली क्लास में हम करेंगे सरचार्ज और एक न्यू चैप्टर रेजिडेंशियल स्टेटस भी स्टार्ट कर लेंगे। अभी मैंने सिर्फ स्लैब रेट बताया है और हो सकता है अगली क्लास में शायद टैक्स रेट पे और चले जाऊं कि कंपनी के ऊपर कितना है, पार्टनरशिप पे कितना है, वो मैं पूरा चार्ट ही बता दूंगा जो कि बढ़िया रहेगा आपके लिए, नहीं तो आप बार बार पूछेंगे सर किस पे कितना होता है। तो थैंक यू सो मच, मिलते हैं हम नेक्स्ट क्लास के अंदर। और नेक्स्ट क्लास में बस आपको ये पूरा एंटायरली जो रजिस्टर पे नोट किया है आपने उसको रिवाइज करके आना है। और जो भी फ्रेंड है उनको बोल दो कि भैया income tax बहुत भारी पड़ने वाला है इस बार, और अगर इस पेपर के अंदर कुछ ऊपर नीचे हुआ पूरा साल बर्बाद हो जाएगा आपका, इस बात का ध्यान रहे। चलिए।